हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हमारी पूरी टीम मिलकर आपको प्रोवाइड कराती है 100% free of cost high quality education और पूरे बच्चों को प्रोवाइड कराते हैं हम सारे बच्चे, मतलब के ट्वेल्व that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक आप किसी भी क्लास में पढ़ाई कर रहे हो, CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हो, तो आपके लिए best platform to study 100% free of cost is Magnet Brains. क्या कर रहे हो, यहां आ जाओ और पढ़ाई कर लो जल्दी से शुरू। जीशान सर के साथ आज के सेशन में आप पढ़ने वाले हैं बेटा class 11th का trigonometric functions जो Chapter 3 है उसके NCERT Examples 1 to 5। शुरू करने से पहले बता देना चाहता हूं कि Magnet Brains सिर्फ इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए ही काम नहीं करता है, हम काम करते हैं अपने हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, जैसे बेटा इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए 100% हाई क्वालिटी फ्री एजुकेशन हम प्रोवाइड कराते हैं, वैसे ही हमारे हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए जो क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक सी आ, हिंदी मीडियम वाले बोर्ड्स लाइक सी आ, अपना UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड है ना, और CBSE बोर्ड भी कवर अप करते हैं हिंदी मीडियम में, ऐसी बात नहीं है। तो सारे के सारे जो हिंदी मीडियम के ये जो बोर्ड्स मैंने आपको अभी बताए, इनसे रिलेटेड जो भी बच्चा हिंदी मीडियम में है ना, Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जल्दी से जाओ, सब्सक्राइब करो और वहां आप बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं। जी हां, आपको वहां पर भी कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। सारा कोर्स यहां भी कंप्लीट कराया जाता है, पूरा सिलेबस यहां भी कंप्लीट कराया जाता है इंग्लिश मीडियम के चैनल पर, और वहां भी कराया जाता है हिंदी मीडियम के यूट्यूब चैनल पर। ठीक है दोस्तों, आज बेटा एक बात और बता दूं मैं तुमको कि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों प्रकार के बच्चों के लिए जो सिक्स टू ट्वेल्व पढ़ाई कर रहे हैं, दोनों के लिए हमारे पास हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर आपके लिए बेस्ट पॉसिबल नोट्स हैं। जी हां, इंडिया के बेस्ट नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हो क्लास 6 से 12 इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वाले सारे के सारे सब्जेक्ट्स के, जो भी सब्जेक्ट्स के नोट्स की आपको जरूरत हो, आप आइए हमारी वेबसाइट पे विजिट करिए, डाउनलोड कीजिए और बढ़िया पढ़ाई कीजिए। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com, application से भी डाउनलोड किए जा सकते हैं। This side your maths mentor Zeeshan. आज चलेंगे बेटा अपन एक्सरसाइज शुरू होने से पहले जो हमें एग्जाम्पल्स दिए होते हैं उन एग्जाम्पल्स को सॉल्व करने, एग्जाम्पल नंबर 1 टू 5। ठीक है, तो Chapter 3 है, एक्सरसाइज 3.1 है, उसके जस्ट पहले की तैयारी, एक्सरसाइज 3.1 की तैयारी कर रहे हैं हम एक कुछ एग्जाम्पल्स को सॉल्व करके। तो एग्जाम्पल्स क्या है सर, जल्दी से देखते हैं। NCERT examples 1 to 5 of chapter 3, that is trigonometric functions. करें शुरू जी। चलो शुरू करने से पहले बता देता हूं आपको जो चीजें आनी चाहिए इस, इस एग्जाम्पल्स को सॉल्व करने से पहले जो चीजें आपको आनी चाहिए वो है बेटा कन्वर्जन ऑफ <clears throat> angles. एक एंगल को डिग्री से रेडियन में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, एक एंगल को रेडियन से डिग्री में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए बेटा। ये आपको 100% अच्छे से समझ में आना चाहिए क्योंकि इन्हीं पर बेस्ड हमारे ज्यादातर क्वेश्चंस आने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। सबसे पहला एग्जाम्पल आपके सामने स्क्रीन पर बेटा दिख रहा होगा, स्क्रीन पर convert 40 degree 20 minute in radian measure, radian में कन्वर्ट करो। अब देखो मेरी पहली बात सुनना, बात ध्यान से, 40 डिग्री 20 मिनट, ठीक है यार। देखो पूरा डिग्री में कन्वर्ट करो तब जाके हम इसको रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हैं। पूरा डिग्री में करो मतलब सर, मतलब बेटा ये जो 20 मिनट है ना, ये मिनट का निशान है। अब तुम्हें पता ही नहीं होगा ये मिनट क्या होता है, तुमने देखा ही नहीं होगा मेरे प्रीवियस सेशंस, देख लो यार बहुत अच्छा रहेगा। angles वाला देख लो, angles एंड कॉन्सेप्ट, तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। डन सर। देखो बेटा पहले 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 अपन को इसको सुधारना पड़ेगा, इसको सुधारो तब जाके हम रेडियन में करेंगे, है ना। रेडियन में कन्वर्ट कैसे करते हैं वो मैं तुम्हें चलो बता दूंगा बाद में। पहले अपन इसको क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप इज हमें 40 डिग्री 20 मिनट को काहे में चेंज करना है, 2 डिग्रीज। इसको सिर्फ डिग्री में चेंज करो, मिनट विनट का सिंबल हटाओ यार, ये ये मिनट वाला हटाएंगे। कैसे हटाएंगे, आसान है, इजी है सर। कैसे देखो सर, जल्दी से देखना सर। 40 डिग्री को हम ऐसे ही लिख लेंगे, प्लस लगाएंगे बीच में और 20 मिनट्स और 20 मिनट ऐसे लगा देंगे दोनों के बीच में प्लस, ठीक है। अब सुनो, हमें जो काम करना है ना वो डिग्री में चेंज करना है। फिलहाल हमें डिग्री में चेंज करना है, इसको पूरा डिग्री में लाओ, फिर डिग्री से फिर उसको हम रेडियन में ले जाएंगे। तो डिग्री में ये तो ऑलरेडी डिग्री में है, इसको डिग्री में बस चेंज करना है, इसका अपन को इलाज करना है, ठीक है। तो इसका इलाज कैसे करेंगे, आपको पता होना चाहिए बेटा, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, आपको पता होना चाहिए कि, ध्यान से सुनना बेटा, एक डिग्री में 60 मिनट्स होते हैं और एक मिनट में 60 सेकेंड्स होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको ये पता है तो आप सॉल्व कर लोगे, ठीक है। डन है सर, ये सारी चीजें मैंने आपको प्रीवियस सेशंस में बता दी हैं ऑलरेडी। तो 1 degree is equal to 60 minute बेटा, 1 degree is equal to 60 minute, ये हमें पता है, ठीक है सर, डन। हमें क्या करना है, 20 मिनट्स, इसको चेंज करना है सर हमें इसको। तो मिनट्स कहां लिखा हुआ है, यहां, यहां तो डिग्री लिखा है हम, तो इसके नीचे अपन लिख देंगे 20 मिनट्स इज इक्वल टू, अब ये कितने डिग्री के इक्वल है मुझे नहीं पता, तो मैं एक्स डिग्री लिख दूंगा, मुझे नहीं पता ये कितने डिग्री के इक्वल है। हाँ 60 मिनट एक डिग्री के इक्वल होता है ये तो पता है, पर 20 मिनट कितने डिग्री के इक्वल है I don't know, तो मैंने एक्स डिग्री लिख दिया। बेटा इन दोनों का करा दो क्रॉस मल्टीप्लाई, 20 इंटू 1 20 है ना, x into sixty, x into sixty, sir 60 यहां आएगा डिवाइड करने, तो 20 अपॉन 60 है ना, तो ये आ जाएगा वन अपॉन थ्री, तो x की वैल्यू आ गई वन अपॉन थ्री और x था बेटा डिग्रीज में, तो जो 20 मिनट है ना वो क्या आया, 20 मिनट जो है, ध्यान से सुनो, जो 20 मिनट है वो x डिग्री के बराबर है और x की वैल्यू आई वन अपॉन थ्री, तो ये वन अपॉन थ्री डिग्री के बराबर है। इतनी बात समझ में आई? यस सर। तो 20 मिनट जो है वो वन अपॉन थ्री डिग्री है, ठीक है। अब अपन को बात समझ में आ गई सर कि खेल यहां पर जो है, खेल यहां पर जो है वो 40 डिग्री और 40 डिग्री प्लस 20 मिनट की जगह अब हम अब अपन वन अपॉन थ्री डिग्री लिखेंगे, क्योंकि 20 मिनट को हमने डिग्री में चेंज कर लिया। 20 मिनट को हमने काहे में चेंज कर लिया बेटा, 20 मिनट को हमने डिग्री में चेंज कर लिया, क्योंकि मिनट का खेल नहीं है। इसको बेटा ऐड करेंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एलसीएम वेलसीएम ले लेना, तो two one two one upon three degree आया। ये हमारा क्वेश्चन है अभी, ये हमारा क्वेश्चन है। तो कुल मिला के हमारा जो क्वेश्चन था बेटा, the question was 40 degree 20 मिनट, ये अब किसमें कन्वर्ट हो गया, इसमें बेटा, ये अपना क्वेश्चन होगा 121 अपॉन थ्री डिग्री। और बेटा इसको किसमें चेंज करना है, टू रेडियन, इसको रेडियन में चेंज करो, बस अब खत्म हो गया क्वेश्चन। कैसे खत्म हो गया सर, रेडियन में कैसे चेंज करते बेटा, मैंने प्रीवियस सेशन में आपको बहुत अच्छे से बताया है कि जब भी आपको डिग्री में, जब भी आपको डिग्री से रेडियन में चेंज करना हो डी टू आर, तो सिंपली आप मल्टीप्लाई कर दिया करो पाई बाई वन एट्टी से। काहे से, पाई बाई वन एट्टी से सिंपली मल्टीप्लाई करो pi by one eighty, that's it. Radian में आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। और अगर उल्टा हो, रेडियन दिया हो और उसको डिग्री में कन्वर्ट करना हो तो मल्टीप्लाई करो 180 बाय पाई से, खत्म। तो मल्टीप्लाई करो 180 बाय पाई से, ये आपको क्लियरली बता चुका हूं। और अगर ऐसे याद नहीं रखना है तो एक फॉर्मूला याद रख लो, d upon one eighty is equal to R upon pi, ये याद रख लो। इन दोनों को याद रखने से अच्छा है ये याद रख लो, आपकी इच्छा है, जो आपको बेटर लगे, है ना। अब अपन को डिग्री में दिया है, रेडियन में चेंज करना है। रेडियन यार रेडियस क्यों लिख दिया, रेडियन, मैं रेडियस रेडियस लिख देता हूं बार बार, रेडियन, ठीक है, डन सर। तो चलो कर देते हैं जल्दी से, छोटा सा क्वेश्चन है तो इतना ज्यादा लिखना पड़ा इसलिए इतना टाइम लग गया, ठीक है। तो सर रेडियन में चेंज करना है तो डिग्री से radian multiply by pi by one eighty, इसको पाई बाय वन एट्टी से मल्टीप्लाई कर दो, one twenty one upon three into pi by one eighty, खत्म, दैट्स इट। क्या आया, पाई बाय वन एट्टी। <clears throat> समझ में आ गई बात? यस सर समझ में आ गई। तो ये आंसर क्या आएगा, one twenty one pi by five forty, ये आंसर आ गया रेडियन, ठीक है। One twenty one pi by five forty radian. जल्दी से देख लो बेटा, दिस इज ओवर. क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, ठीक है, डन है, बिल्कुल डन है। अच्छा क्रॉस चेक अगर करना पड़े सर, क्रॉस चेक कैसे करें? देखो क्रॉस चेक करने का तरीका, जैसे मान के चलो अपन को सही है कि गलत है आंसर ये पता लगाना है, तो अपन अपन पता अब उल्टा कर लेंगे। उल्टा मतलब ये रेडियन में, इसको चलो डिग्री में कन्वर्ट करके देखें, इसको डिग्री में कन्वर्ट करके देखते हैं क्या करना पड़ेगा। सर सिंपल है, 121 अपॉन 540 पाई इंटू डिग्री में कन्वर्ट कर रही है, radian to degree, radian to degree, R to D multiply by 180 upon pi, 180 upon pi से मल्टीप्लाई कर दो, 180 अपॉन पाई, पाई से पाई गया, 180 से ये गया थ्री टाइम्स, तो ये आया बेटा 121 अपॉन थ्री। और ये किसमें हो गया बेटा, अब ये ये किसमें हो गया, ये डिग्री में हो गया। क्या 121 अपॉन थ्री डिग्री था? हाँ सर 121 अपॉन थ्री डिग्री था। ये हमारा 100% करेक्ट आंसर है, ठीक है, डन सर। एग्जाम्पल नंबर टू पे चलते हैं, दिस इज एग्जाम्पल नंबर टू, ठीक है sir. Convert six radians into degree measure, six radians into degree measure. ये भैया सिक्स रेडियन है, इसको डिग्री में चेंज करो, इजी है सर, आराम से हो जाएगा। कैसे होगा? देखो दो तरीके हैं सर, क्या है दो तरीके? तरीका नंबर वन, तरीका नंबर वन आपको याद होना चाहिए, डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना है तो क्या करना है, डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई करना है पाई बाय वन एट्टी से।
है ना, और आर से डी करना है, अगर रेडियन से डिग्री करना है तो मल्टीप्लाई करना है बेटा 180 अपॉन पाई से। क्लियर है? हाँ सर। नंबर टू, अगर ये याद नहीं है तो फिर ये याद कर लो भैया, d upon 180, degree upon 180 is equal to radian upon pi. इसमें पुट कर दो, सबसे बढ़िया है ना, दो दो याद नहीं रखने पड़ेंगे, इसमें रख दो। तो इस बार अपन इससे करते हैं, ठीक है, degree upon 180 is equal to radian upon pi. बेटा ये अपन को 6 रेडियन दिया है, 6 रेडियन को ऐसे लिखते हैं, 6 के ऊपर सी लिख दो। अब रेडियन तो आर की जगह 6 लिखा जाएगा, रेडियन दिया है आर की जगह 6 लिखा जाएगा, आर स्टैंड्स फॉर रेडियन, तो d upon 180 is equal to 6 upon pi. Done है, बिल्कुल डन है सर, ठीक है। ये उधर गया, ध्यान से सुनना बेटा, d is equal to, d for degree बेटा ध्यान दीजिएगा, d फॉर डिग्री, ठीक है, 180 इंटू सिक्स अपॉन पाई। कुछ समझ में आ रहा है? कुछ समझ में आ रहा? 6 डिग्री, मेरी बात सुनो, 6 डिग्री, 6, अ, रेडियन को डिग्री में चेंज करना है तो 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने, 180 अपॉन पाई से अपन ने क्या करा, मल्टीप्लाई कर दिया, ये आंसर आ गया, है ना, ये आंसर आ गया eighteen six one zero eight upon pi degree. ये याद कर लो भैया, ये आंसर आ गया, ठीक है, डन है क्या? बिल्कुल डन है सर, जल्दी से देख लो, <clears throat> ठीक है, डन, <clears throat> ठीक है भाई। चलो आगे चलते हैं बेटा, एक कंफ्यूजन मत पालना, यहां यहां पाई की जगह 180 मत लिख देना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, है ना। पाई की जगह यहां पर अगर आपको और फर्दर सॉल्व करना है 3.14 लिख देना, 3.14 लिख देना और सॉल्व कर देना। अगर आपको और फर्दर सॉल्व करना है तो 3.14 या 22/7 रख के सॉल्व करना है, ठीक है, डन सर। चलो next please, question number 3 या एग्जाम्पल नंबर अपन कह सकते हैं 3। Find the radius of the circle in which a central angle of 60 degree intercept an arc of 37.4 centimeter. याद करो, कुछ याद आना चाहिए तुम्हें, कुछ तो याद आना चाहिए। मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, यहां पर अपन को रेडियस ऑफ द सर्किल दिया है, नहीं फाइंड द रेडियस, अपन को रेडियस निकालना है, radius equal to question mark. Arc of length, बेटा लेंथ ऑफ आर्क या आर्क ऑफ लेंथ अपन को दी है, लेंथ आर्क की लेंथ क्या दी है, लेंथ ऑफ आर्क सर ये दिया है 37.4 सेंटीमीटर। अगर आपको थोड़ा बहुत भी ध्यान आ रहा है ना तो बेटा लेंथ ऑफ एन आर्क याद करो, इसको अपन छोटे एल से शो करते थे, स्मॉल एल, तो small L is equal to 37.4 centimetre, ठीक है। और एंगल दिया गया 60 डिग्री, मेरी बात सुनना, एंगल दिया गया theta is equal to 60 degree. अब तुम एक बात सुनो, मेरी बात सुनना ध्यान से, कुछ याद आ रहा है? आर है, एल है, एंगल थीटा है, कुछ याद आ रहा होगा इसको देखकर अगर तुमने सेशंस कंप्लीटली आ, देखे हैं, पढ़ाई करी है। बेटा मैंने आपको रेडियन यानी कि सर्कुलर सिस्टम, रेडियन सिस्टम में समझाया था कि रेडियन का पूरा आपको करके दिखाया था, सर्कल वाला कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, और फाइनली क्या आया था अपने पास? अपने पास आया था theta is equal to L upon R, ये आया था अपने पास theta is equal to L upon R, याद है ना, theta is equal to L upon R. लेकिन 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 एक बात ध्यान रखना, ये पूरी की पूरी कंडीशन काहे में थी? रेडियंस में चल रही थी भैया, रेडियन में चल रही थी, ध्यान दीजिएगा। मतलब ये जो एंगल है ना ये रेडियन में होना चाहिए, पर यहां तो एंगल हमारे पास डिग्री में है, ये गड़बड़ मत कर देना तुम, ये अपने पास एंगल होना चाहिए काहे में? रेडियन में। तो सर अपन क्या करेंगे? सर इसकी जगह अपन रेडियन में कन्वर्ट करेंगे। तो अभी फिलहाल अपन को जो फॉर्मूला याद आ रहा वो अपन ये लगा देंगे sir, is equal to R upon pi. Degree में रेडियन में करना चाहता हूं तो थीटा इज इक्वल टू बेटा पाई बाय थ्री, ये आएगा पाई बाय थ्री, है ना। 60 डिग्री को हम रेडियन में क्या लिख सकते हैं बेटा? पाई बाय थ्री। इधर करके देख लो, अगर आपको विश्वास ना हो तो इधर रख के देख लो, ये डिग्रीज में है तो डी की जगह 60 रख दो, upon 180 is equal to R upon pi. Pi यहां आ जाएगा, ये वन अपॉन थ्री हो गया, is equal to R upon pi. Pi यहां जाएगा तो आर क्या आ जाएगा? पाई बाय थ्री। तो बेटा 60 डिग्री को क्या लिख सकते हैं? पाई बाय थ्री। तो अब थीटा यानी जो सेंट्रल एंगल है वो थीटा 60 नहीं है, वो पाई बाय थ्री है, याद रखना, ठीक है, डन सर। अब यहां फॉर्मूले में रख देंगे बेटा theta is equal to L by R. Theta की जगह हम क्या लिखेंगे बेटा? पाई बाय थ्री। पाई की जगह 180 मत लिखना, गड़बड़ हो जाएगी बेटा, मैं फिर बोल रहा हूं, पाई की जगह 180 नहीं लिखना है, पाई की जगह 3.14 या 22/7 लिख सकते हो आप, ठीक है। एल क्या है sir? Length of the arc क्या है? 37.4 upon radius R, upon radius R, ठीक है, क्लियर है, यस सर। अब पाई की जगह अपन 3.14 लिख लेते हैं sir, 3.14 upon 3 is equal to 37.4 by R. कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर, ठीक है। अब आर को सॉल्व करो यहां और देखो क्या आ रहा है, तो रेसिप्रोकल ले लेंगे बेटा, इसका इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, तो रेसिप्रोकल क्या आएगा? Three three upon three point one four is equal to we have x upon x कह रहा हूं यार, r, r upon thirty seven point four, r upon thirty seven point four, r upon thirty seven point four. Clear है? हाँ सर क्लियर है। अब देखते जाना, यहां से डेसिमल हटाएंगे तो आर के ऊपर टेन लग जाएगा, r into ten is equal to three seventy four is equal to, यहां से डेसिमल हटाएंगे ऊपर थ्री हंड्रेड बन जाएगा, है ना, हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री वन फोर, ठीक है, डन सर। यहां से जीरो से zero cut, r is equal to बेटा thirty upon three one four into three seven four is equal to R. अब आर काय में आएगा बेटा, जिसमें लेंथ दी गई है सेंटीमीटर में, तो आर भी हमारा सेंटीमीटर में ही आने वाला है, ठीक है।
अब बेटा इसको जब आप सॉल्व करोगे, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा 35.7, ठीक है, 35.7 centimetre is equal to radius, तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। सॉल्व कर लेना यार इसको, तो 35.7 समथिंग आ जाएगा, <clears throat> ठीक है, डन है सर। चलो moving on to example number 4। Example number 4 ये रहा, द मिनट हैंड, बेटा क्लॉक वाला क्वेश्चन आ गया, क्लॉक वाला क्वेश्चन आ गया। The minute hand of a watch is 1.5 centimetre long, how far does it its tip move in 40 minutes. Easy है यार ये तो, देखो ये अपन ने क्लॉक बनाई, ठीक है, ये क्लॉक बनाई, ठीक है sir, centre of a clock है, ठीक है। अब जो मिनट हैंड, मिनट हैंड का मतलब है बड़ा वाला, उसको रेडियस मान लेते। आर एंड, जो आर एंड होता, छोटा वाला एंड, छोटा वाला कांटा होता आर हैंड, वो छोटा होता, उसको रेडियस नहीं मान सकते, मिनट हैंड को रेडियस मान सकते हैं, ठीक है। तो ये मिनट हैंड को रेडियस अपन ने मान लिया, ध्यान से सुनना, ये मिनट हैंड है, ठीक है। क्या लेंथ है इसकी, 1.5 सेंटीमीटर। अब ये रेडियस है अपने लिए, अब ये रेडियस है बेटा अपने लिए, ठीक है। रेडियस क्या है बेटा, 1.5 सेंटीमीटर। डन है सर, बिल्कुल डन है, सुनते जाना जी sir. How far does it tip move in 40 minutes? Tip की बात हो रही, टिप कितना मूव कर रहा है 40 मिनट में। देखो 40 मिनट में, देखो अगर ये वाला 12 है तो ये वाला अपोजिट में 6 होगा, ठीक है, 7 होगा और 8 होगा, ये 9 होगा, यहां 9 लिख देता हूं मैं, ये 9 होगा, ये 8 होगा, <clears throat> ये 7 होगा, ये 6 होगा, ठीक है सर, इसको लिख देता हूं 12 3, आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, नहीं तो लिखने की जरूरत नहीं थी इसको, ठीक है, 2 4 5। अब सुनो मेरी बात सुनना ध्यान से, पूरा नहीं लिखा मैंने। देखो ये 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, ये पूरा अगर ये 12 से यहां आ गया तो आधा घंटा हो जाएगा, तो यहां से यहां आधा घंटा हुआ, ये यहां आ जाएगा बेटा, इधर आ जाएगा ये, it will be here after how much, after 40 minutes, है ना। यहां पर बेटा ये 40 मिनट्स, यहां से घूम के यहां आ जाएगा 40 मिनट्स बाद, है ना, 40 मिनट्स के बाद, 40 मिनट की बात हो रही है ना, तो हाफ एन आवर में ये यहां से यहां आ जाएगा, आधे घंटे में यहां आ जाएगा और 10 मिनट में यहां आ जाएगा। अब वो पूछ रहा है कि मिनट हैंड ने की टिप ने कितना डिस्टेंस कवर किया, ये पूछ रहा है बेटा, ये दे आर आस्किंग दिस कि ये बताओ ये कितना, ये व्हाइट वाला पोर्शन दिख रहा है, ये बताओ। तो what they are asking is length of arc. क्या पूछ रहे हैं बेटा वो, लेंथ ऑफ आर्क, वो लेंथ ऑफ आर्क पूछ रहा है। अब सुनो मेरी बात सुनना ध्यान से, ठीक है, ओके सर। देखो बेटा यहां पर हमें रेडियस कितना दिया गया है, रेडियस दिया गया है सर 1.5, रेडियस कितना दिया है 1.5 सेंटीमीटर।
ठीक है, रेडियस दिया गया है 1.5, 1.5, 1.5, ठीक है। अब ये ऐसे चलते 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 ये आर्क की लेंथ यानी टिप, टिप का मतलब है भाई इसका टॉप, ये वाला पोर्शन, ये चलते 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 यहां आ गया 40 मिनट में, 40 मिनट्स में ये कवर करते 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 यहां आया। अब ये ग्रीन वाली लाइन जो मैंने बनाई इसकी लेंथ पूछ रहा वो, बताओ what is the distance covered by the tip of the minute hand. तो टिप एंड टिप जो है कितना डिस्टेंस कवर कर रही है, मतलब ये आर्क की लेंथ पूछ रहा है। अब ये आर्क की लेंथ तब पता चल जाए आराम से जब अपन को ये एंगल पता चल जाए। ये एंगल कितना होगा सुनो, ये एंगल होगा बेटा ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ठीक है। तो मैं यहां बता दे रहा हूं, ये एंगल होगा, देखो यहां से यहां तक ये तो होगा 180 डिग्री, ये तो 180 डिग्री होगा। अगर मैं इस लाइन को ऐसे सीधा बना दूं तो यहां से लेकर यहां तक तो 180 डिग्री होगा, सही बात है। अब यहां से लेकर, ध्यान से सुनिएगा बेटा, यहां से लेकर यहां तक ये कितना है, तो ये पता लगाने के लिए एक बढ़िया सिंपल सा फंडा है सर। क्या है सिंपल सा फंडा? देखो सिंपल सा फंडा ये है कि अगर मैंने यहां बना दिया और ये मैंने बोल दिया ये 180 डिग्री है, तो 6 से 7, 7 से 8, बेटा मैंने अभी आपको प्रीवियस वीडियो सेशन में समझाया है कि क्लॉक के दो बगल बगल वाले नंबर्स के बीच में 30 डिग्री का एंगल होता है। मतलब 6 से 7 30 डिग्री, 7 से 8 30 डिग्री, तो 30 30 60, मतलब ये 180 और ये 60 कितना हो गया 240 डिग्री, कितना हो गया 240 डिग्री। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? यस सर। तो मतलब यहां सुई थी बेटा, यहां कांटा था और ये यहां चल के इधर आ गया, ये 6 है, ये 7 है, ये 8 है, तो यहां से यहां तक 180 डिग्री और ये 60 डिग्री और ये 60 डिग्री और, तो 180 और 60 240, तो बेटा 240 डिग्री का एंगल बनेगा। क्लियर है? यस सर, समझ में आ गई होगी मुझे उम्मीद है। तो सर हमें थीटा जो एंगल मिला वो मिला 240 डिग्री, लेकिन सर डिग्री में काम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हम जो फॉर्मूला यूज करने वाले हैं वो करने वाले हैं theta is equal to L upon R. और बेटा यहां थीटा जो चलता है ये रेडियंस में चलता है। काहे में चलता है भैया? रेडियन में चलता है। पर एंगल हमने जो निकाला अभी ये निकाला बेटा हमने 240 डिग्री में। अब इस डिग्री वाले एंगल को रेडियन में चेंज करो, कैसे करेंगे? आसान है सर, बिल्कुल आसान है सर जी। 240 डिग्री को मैं मल्टीप्लाई करूंगा पाई बाय 180 से। काहे से मल्टीप्लाई करूंगा? बस पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई कर दो, रेडियन में चेंज हो जाएगा, है ना। जल्दी से इसको कैंसिल करते हैं, 60 और 60, 63 जा, 64 जा, है ना, तो 6 4 जा, 6 3 जा, 4 पाई बाय 3। तो बेटा 240 क्या आया? 4 pi by 3 radian. 240 degree is same as 4 pi by 3। 240 degree को रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करा? पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आ गया बेटा 4 पाई बाय 3। क्या आया? 4 पाई बाय 3। बात क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। तो थीटा की जगह हमने लिखा 4 पाई बाय 3, ठीक है, 4 pi by 3 is equal to length of an arc हमें निकालनी है अपॉन रेडियस हमें 1.5 दिया गया है।
क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, तो 1.5 इधर आएगा मल्टीप्लाई होने, 4 पाई बाय 3 इंटू 1.5, 1.5 को अपन ऐसे लिखेंगे, 1.5 3 को काटेगा 2 टाइम्स, ये 2 टाइम्स काटेगा तो 2 पाई। आंसर आया बेटा 2 pi. Length of an arc क्या आया? 2 पाई, और पाई की वैल्यू 3.14 रख दो तो आपको लेंथ ऑफ एन आर्क मिल जाएगी 2 into pi, that means 2 into 3.14, 4.28। तो क्या आई बेटा? Four, six point two eight, six point two eight centimetre, this is answer. ठीक है, तो लेंथ ऑफ एन आर्क, जो आर्क मतलब आर्क क्या है यार, टिप ने जो कवर करा लेंथ वो अपन ने बता दिया 6.28 सेंटीमीटर। आई होप आपको इतनी बात क्लियरली समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं, ठीक है, let us move on to next question number 5, example 5। चलो भाई, moving on to the last example, example number 5, इसको मैं इरेज कर रहा हूं और ये रहा एग्जाम्पल नंबर 5। ठीक है बेटा, if the arcs of the same length in two circles, ठीक है भैया, दो सर्कल्स की बात हो रही है, दो सर्कल्स हमने बना लिए, एक सर्कल ये है, एक सर्कल ये है, ठीक है, डन सर। अब इन्होंने पता क्या कहा, if the arcs of the same length in two circle, दो सर्कल्स में सेम लेंथ के आर्क बन रहे हैं। अब मान के चलो बच्चा, यहां से लेकर यहां तक मैंने ले लिया लेंथ ऑफ आर्क एल, यहां से लेकर यहां तक मैंने ले लिया लेंथ ऑफ आर्क एल। मेरी बात समझना, सुनना और फिर आ, देखना। देखो ये मैंने लेंथ एल वन और एल टू नहीं लिया मैंने, चलो अच्छा एल वन और एल टू ले लेते हैं, ठीक है, लेंथ ऑफ आर्क, और दोनों लेंथ ऑफ आर्क बेटा बराबर है, L one and L two बराबर है, ठीक है। Subtend an angle of 65 degree and 110 at the centre, ठीक है सर। तो मतलब यहां पर सेंटर पर ये जो आर्क बना रहा है, एक बना रहा है 65 डिग्री, एक जो सर्किल में आर्क बन रहा है 110 बन रहा है, ठीक है सर। ध्यान से सुनो, ये हो गया बेटा अपना 65 डिग्री और ये जो हुआ बेटा 110 डिग्री, कितना 110 डिग्री। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। Find the ratio of their radii. देखो इसका रेडियस अपन मान लेते हैं R1, इसका रेडियस मान लेते हैं R2। अब अपन को रेडियस का आ, वो निकालना है रेशियो, मतलब इसका रेडियस R1 और इसका रेडियस दूसरे वाले का R2, अपन को इनका रेशियो ये निकालना है sir. This is the question, R1 ratio R2, R1 upon R2, R1 ratio R2 यही होता है। तो इसको निकालने के लिए ये निकाल लो, सेम आंसर होगा, ठीक है। डन है सर, बिल्कुल डन है। अब देखो कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला जिंदाबाद है बेटा, कौन सा, वही theta is equal to L upon R, theta is equal to L upon R. लेकिन भूलना मत, ये रेडियन में चलता है, ये रेडियन में चलेगा थीटा। पहला काम है कि इन दोनों के थीटास, इन दोनों के angles रेडियन में करेंगे बेटा। इसका थीटा हो गया, थीटा की जगह इसको 65 लिखते हैं, थीटा 1 भी लिख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ थीटा 2 यानी सेकंड वाले सर्किल में जो थीटा है, जो एंगल है, सेंट्रल एंगल, वो अपन ने 110 लिखा। काम नंबर 1 इज डिग्री से रेडियन में करो। कैसे करेंगे सर? 65 डिग्री को रेडियन में करने के लिए पाई बाई 180 से मल्टीप्लाई, पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई। अब ये रेडियन में हो गया, ठीक है। इसको भी बेटा 110 डिग्री को पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई करो, ये रेडियन में हो गया, ठीक है। Now this is in radian, now this is in radian. इतनी बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। पक्की बात? बिल्कुल पक्की बात, ठीक है। ओके, ये हो गया theta one, this is theta one, ठीक है, ये थीटा वन हो गया and this is theta two second, ठीक है। अब हमसे बोला गया कि भैया R one upon R two निकालो। सुनना मेरी बात, सुनना ध्यान से। जी सर, देखो बच्चा यहां पर फॉर्मूला लिखा मैंने theta is equal to L upon R. यहां थीटा की जगह थीटा वन यूज होगा, आर की जगह आर वन यूज होगा, एल की जगह एल वन यूज होगा, ठीक है, क्लियर सर। अब यहां हम ध्यान से सुनना बेटा, एल वन की वैल्यू निकालो। क्यों निकालो मैं बताऊंगा, सुनो। एल वन की वैल्यू निकालो तो सर यहां L one is equal to theta one into R one, sir ये होगा एल वन का वैल्यू, है ना। तो एल वन क्या आएगा बेटा? थीटा वन। थीटा वन क्या है? थीटा वन का मतलब है ये 65 अपॉन 180, ध्यान से सुनना, 65 पाई बाय 180, ठीक है, इंटू आर वन। Are one का मतलब क्या है? अपन को आर वन तो निकालना ही है सर, तो आर वन ये हो गया बेटा अपना एल वन, यानी लेंथ ऑफ this arc. अब एल टू यहां निकलेगा सर, ठीक है, यहां निकालते हैं एल टू, कोई दिक्कत नहीं है। देखना ध्यान से सुनना बेटा, यहां theta is equal to L upon R, यही फॉर्मूला यूज करा, theta is equal to L upon R, लेकिन यहां थीटा टू आएगा, यहां एल टू आएगा, यहां are to आएगा। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। भाई लेंथ टू निकालो, यहां से एल टू निकालो, तो सर यहां से एल टू कैसे आएगा? एल टू यानी length of the arc number second L is equal to theta into R, theta into R है ना, theta two into R two. Clear है? हाँ सर क्लियर है। अब थीटा की जगह यहां पर अपन को ये 110 नहीं, ये रखना है रेडियंस वाला, तो 110 पाई बाय 180, ठीक है सर। और बेटा are to की जगह अपन इंटू are to लिखेंगे, क्योंकि are to की तो वैल्यू अपन को पता ही नहीं है। एल टू आ गया। अब यहां क्लियरली दिया गया था कि दोनों सर्कल्स में इक्वल लेंथ है भैया, काहे की? आर्क की, the arc of the same length. ये वाली पार्ट, इस, इस वाली बात की, इस वाले की बात कर रहा हूं मैं, है ना। तो हमें क्या गिवन है बेटा? हमें गिवन है सर जी कि length of the arc is equal in both the circles, L1 is equal to L2। L1 की वैल्यू और L2 की वैल्यू अपन ने इसीलिए निकाली थी कि L1 की वैल्यू ये, L2 की वैल्यू ये अपन यहां रखेंगे। L1 की वैल्यू है बेटा 65 pi by 180 into R one, into R one, ये हो गया L1, यानी L1 ये आई वैल्यू, ठीक है। L2 की वैल्यू ये आएगी बेटा इक्वल टू 110, ठीक है सर, 110 अपॉन 180, ठीक है, इंटू are to. Done है सर, बिल्कुल डन है। बट बेटा कैलकुलेशन करो, काटा पीटी करो, यहां भी 180, यहां भी 180। अब R one upon R two चाहिए। अच्छा पाई भी तो लगाना है, पाई भूल गया मैं लगाना, ध्यान से देखो, यहां पाई आएगा 110 पाई into R two, ठीक है। पाई से पाई भी कट जाएगा बेटा दोनों तरफ, देखो पाई से पाई भी चला जाएगा। व्हाट डू वी हैव, हमारे पास है क्या बेटा, तो R one upon R two निकालना है। देखो आर वन, देखो अपने पास क्या है, अपने पास आया 65 R one is equal to 110 R two, ठीक है, डन सर। अब आर वन के नीचे are to ले आओ, तो R one upon R two, तो फिर 65 को 110 के नीचे ले जाओ डिवाइड करने, 65 अपॉन 110 अपॉन 65। बेटा इसको सिंपल करते हैं अपन, ठीक है, सिंपल करते हैं 5 से, तो सर ये हो जाएगा 5 टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, आंसर आ गया 22 रेशियो 13, ठीक है, 22 ratio 13, this is our answer, क्योंकि हमें R1 ratio R2 यही निकालना था। 22 रेशियो 13 is our answer. जल्दी से देख लो बेटा, दिस इज ऑलमोस्ट डन, और हमने पूरे पांचों के पांचों बेटा अपने क्लियरली कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। 22 ratio 13 is our answer. I hope आपको पांचों के पांचों एग्जाम्पल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे, जिसमें हमने शुरू किया था कन्वर्जन फ्रॉम दिस, इस डिग्री को रेडियन में करना था, जिसमें मैंने आपको पहले सिखाया बेटा कि इस पूरे को डिग्री में करो, इस, इसको मिनट को हटाओ, तो 20 मिनट को डिग्री में चेंज करने के लिए बेटा अपन ने क्या करा, 20 को 60 से डिवाइड कर दो, अब ये डिग्री में हो गया, यानी ये आएगा वन अपॉन थ्री डिग्री। लो भैया वन अपॉन थ्री डिग्री, तो ये क्या हुआ 40 degree plus one upon three degree, और बेटा इसको सॉल्व करके one twenty one upon three degree हो गया, और फिर इसको अपन ने रेडियन में चेंज किया। तो ये सारी चीज मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, मैं जाने क्यों दोबारा कर रहा था, ठीक है। एक्स, और ये अपना रेडियन से डिग्री में है, है ना, डिग्री से रेडियन में करना हो पाई बाई वन एट्टी से मल्टीप्लाई करो, है ना, रेडियन से डिग्री में करना हो वन एट्टी अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर दो, खत्म, है ना। ये कर लिया था रेडियस वाला सेंट्रल एंगल, ठीक है, और मिनट हैंड, ये सब बढ़िया क्वेश्चंस थे यार। आई होप आपको सारे पांचों के पांचों एग्जाम्पल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपने पांचों एग्जाम्पल्स अच्छे से समझ लिए, सीख लिए, तो वेरी वेल डन, आप तैयार हो एक्सरसाइज 3.1 फेस करने के लिए। आई होप आप लोग अब रेडी रहोगे 3.1 के लिए। जल्दी से आपको 3.1 का एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा। Magnet Brains आपको ऐसे ही बेटा प्रोवाइड कराता रहेगा हमेशा हमेशा, जी हां, आपको हमेशा प्रोवाइड कराते रहेंगे हम free of cost education for all the students of K twelve, that is kindergarten से class 12 English medium CBSE board. सारे बच्चे हमारे चैनल पर, हमारे पोर्टल पर, यानी चैनल हो गया, यूट्यूब चैनल, हमारा एप्लीकेशन हो गया, हमारी वेबसाइट हो गई W W W dot magnet brains dot com, तीनों जगह जाकर वीडियोस देख सकते हो। बढ़िया तरीके से सारे वीडियोस देखकर अपनी पढ़ाई कर सकते हो, किसी भी सब्जेक्ट की पढ़ाई, कोई भी class, CBSE board, English medium, class six हो, क्लास फोर्थ हो, क्लास टेंथ हो, क्लास नाइन्थ हो, मैथ्स हो, साइंस हो, SST, English, Hindi, Sanskrit, any of the subject, any of the chapter, any of the class, हमने आपके हर सब्जेक्ट के, हर क्लास के, हर चैप्टर का पूरा पूरा एक्सप्लेनेशन वीडियोस के थ्रू कर दिया है कंप्लीट, और सारे वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में भी अरेंज कर दिए हैं ताकि आपको पढ़ाई में दिक्कत नहीं हो, है ना। पूरा सिलेबस कंप्लीट करा दिया।
इसी के साथ बच्चों, जो हमारे हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, लाइक द स्टूडेंट्स जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, हमारे हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, that is UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और अपना लास्ट में दिल्ली बोर्ड। इन पांच स्टेट बोर्ड से जो भी बच्चा हिंदी मीडियम की पढ़ाई कर रहा है वो हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel को ज्वाइन कर सकता है। ज्वाइनिंग का मतलब है भैया सब्सक्राइब कर सकता है, कोई पैसा नहीं देना है। वहां पर भी हिंदी मीडियम वाले बच्चों की free of cost hundred percent high quality education भैया आपको प्रदान की जा रही है, आपको प्रोवाइड की जा रही है। वहां पर भी इंग्लिश मीडियम हो चाहे हिंदी मीडियम हो, दोनों तरह के बच्चे हमारे लिए Magnet Brains के लिए सेम है, एक समान है। दोनों के लिए सारे टीचर्स मेहनत कर रहे हैं ताकि आप तक free of cost high quality education पहुंच सके और आप बहुत अच्छा स्कोर कर सको अपने एग्जाम में, जिससे आपके मम्मी पापा को मिलेगी सौ गुना ज्यादा खुशी। अब इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वाले बच्चे सुन लो जो क्लास सिक्स टू ट्वेल्व हैं, दोनों ही मीडियम्स के बच्चों के लिए हमारे पास नोट्स हैं जो ई बुक्स और E-Notes के फॉर्मेट में आप डाउनलोड कर सकते हो, यानी कि पीडीएफ फॉर्म में। क्या करना है डाउनलोड करने के लिए बेटा, आप वेबसाइट और एप्लीकेशन देख सकते हो, इंटरफेस कुछ ऐसा रहेगा। वेबसाइट पे जाके Grab E-Notes पे क्लिक कर देना, बस इस पर क्लिक करोगे then you can easily download any of the subject. जैसे class 11th का मुझे सर बायोलॉजी के सारे नोट्स चाहिए, सारे ऑल चैप्टर्स मिल जाएंगे। इस पर क्लिक करो, सेलेक्ट करो class 11th या ट्वेल्थ जो भी क्लास के हो आप, इलेवेंथ की बायोलॉजी चाहिए, इलेवेंथ सेलेक्ट करके इंग्लिश मीडियम बायोलॉजी सेलेक्ट करना, डाउनलोड कर लो बढ़िया तरीके से पीडीएफ फॉर्म में सारे नोट्स। ये डाउनलोडिंग का प्रोसेस हमारे एप्लीकेशन से भी हो सकता है, ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से, ठीक है। जल्दी मिलेंगे Next Video में जिसमें मैं आपको एक्सरसाइज 3.1 स्टार्ट कराऊंगा। जल्दी से मिलेंगे Next Video में। Till then happy learning, take care, bye.